ये है आपका depression in freezing point. Depression in freezing point, depression in freezing point boiling point के बिल्कुल उल्टा होगा। इसके अंदर एक वर्ड आता है ट्रिपल पॉइंट। ट्रिपल पॉइंट होता है आपका फोर डिग्री सेल्सियस पे, एक ऐसी जगह जहां पे एक एक ही टेम्परेचर पे तीन अलग अलग तीन अलग अलग स्टेट एग्जिस्ट करती हैं, तीन अलग अलग स्टेट एग्जिस्ट करती हैं ट्रिपल पॉइंट में। बेसिकली वो जो पॉइंट है वो आपको बाद में पढ़ना है, लेकिन वो सारा का सारा खेल होता है किसका, एटमॉस्फेरिक प्रेशर का, कि उस जगह पे वो तीन अलग अलग स्टेट्स में एग्जिस्ट करता है। क्लियर? ये इसका ग्राफ होगा। ये आपके पास है सबसे पहले सॉल्वेंट। जिस तरीके से हम कर रहे थे बीकर पहले सॉल्वेंट ले रहे थे फिर उसमें ऐड कर रहे हैं सॉल्यूट, उसी तरीके से करेंगे। यहाँ वाटर डाला हमने, क्या डाला, वाटर। ये वाटर के मॉलिक्यूल्स हैं, ये प्योर है तो इसका जो freezing point होगा टी एफ not. इसमें हमने ऐड करा, adding adding some amount of some amount of solute, some amount of solute, solute के कुछ अमाउंट्स इसमें हमने क्या करे, ऐड करे, तो हमारा बन गया क्या, ये सॉल्यूशन बन गया जी। ये हमारा बन गया फिर से अब यहाँ पे सॉल्यूशन। इसका जो पॉइंट होगा, ओ सॉरी, इसका जो freezing point होगा वो होगा टी एफ, और वो कुछ भी होगा, इसका लिख देते हैं freezing point of solution, freezing point of solution of solution of solution. ये किसका है, ये है F P, freezing point, F P of solvent, F P of solvent. और इन दोनों के बीच में आप देखिए इसका जो, अगर आप देखेंगे इसका जो freezing point होगा ये क्या होगा, ज्यादा होगा। जैसे ही आपने डाला ये जल्दी क्या कर जाएगा, फ्रीज हो जाएगा। क्यों? क्योंकि इसके अंदर सॉल्यूट के, किसके, सॉल्यूट के पार्टिकल, ये तो सॉल्वेंट के पार्टिकल है छोटे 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 छोटे, इसमें सॉल्यूट के पार्टिकल आ गए। जहां मोटे मोटे या फिर भारी भारी पार्टिकल्स होते हैं उस जगह पे फ्रीजिंग की टेंडेंसी ज्यादा होती है, फ्रीजिंग की टेंडेंसी क्या होती है, ज्यादा होती है। तो ये जो है आपका इन दोनों के बीच में डेल्टा टी एफ होगा, और डेल्टा टी एफ हमेशा क्या होगा आपका, ग्रेटर माइनस लेसर, ग्रेटर ये है लेसर ये है, तो T F naught minus T F, ये इसका फॉर्मूला होगा। और ये बिल्कुल उसी तरीके से वर्क करेगा जिस तरीके से आपका एलिवेशन वाला करा था। डेल्टा टी एफ डायरेक्टली किसके, मोलालिटी के, किसके, मोलालिटी के, और डेल्टा टी एफ प्रोपोर्शनैलिटी हटाएंगे तो के एफ लग जाएगा। ये भी एक तरह का कांस्टेंट होगा, डिप्रेशन कांस्टेंट होगा, डिप्रेशन कांस्टेंट होता है। और मोलालिटी का फॉर्मूला आपको पता ही है, लिखा हुआ है आपने पहले ही। के एफ की वैल्यू वाटर के लिए तो आपको याद रखनी है, वाटर की वैल्यू के एफ के लिए kelvin K G per mole, kelvin K G per mole, five point one two, five point one two kelvin K G per mole, five point one two kelvin K G per mole होती है। तो अब बढ़ते हैं इसके न्यूमेरिकल्स की ओर। डिट्टो उसी तरीके से हमें करना है, डिट्टो उसी तरीके से।
forty-five gram of ethylene glycol, forty-five gram of ethylene glycol, formula ये है, इथाइलिन ग्लाइकोल का हम मोलर मास निकाल लेते हैं, तो ये हो जाएगा twelve into two plus one into six plus twice into sixty, clear. तो ये हो जाएगा ट्वेंटी फोर प्लस सिक्स प्लस ये प्लस होगा, ये हो जाएगा आपका थर्टी टू, तो ये हो जाएगा आपका सिक्सटी टू ग्राम पर मोल इसका मोलर मास है इथाइलिन ग्लाइकोल का। यहां पे सबसे पहले क्या डाला गया है, छह सौ ग्राम पानी, छह सौ ग्राम वाटर है, मतलब वाटर। ये आपको डब्ल्यू ए गिवन दे रखा है, क्या दे रखा है, डब्ल्यू ए, क्लियर। इसके अंदर हमने कितना डाला, पैंतालीस ग्राम, ये है आपका T F naught, clear, T F naught. Water है तो इसका जो टी एफ not कितने पे जमता है आपको पता ही है, कैल्विन में अगर लेंगे तो आपका हो जाएगा दो सौ तिहत्तर डिग्री, या फिर डिग्री के अंदर ये जीरो डिग्री होगा, कितना होगा, जीरो डिग्री। इसके अंदर और कुछ मेंशन है नहीं कैल्विन के रिस्पेक्ट में, तो हम निकाल लेते हैं यहाँ पे सीधा इसको लिख देते हैं दो सौ तिहत्तर, दो सौ तिहत्तर कैल्विन, क्लियर। इसके अंदर हमने डाला पैंतालीस ग्राम, पैंतालीस ग्राम इथाइलिन ग्लाइकोल, ये है सॉल्यूट। इसके ये हो गया आपका डब्ल्यू बी, एम बी हमें पता ही है, लिख लिया हमने पूरा, कितना है हमारा बासठ ग्राम पर मोल, बासठ ग्राम पर मोल। तो ये हमारा क्या हो गया, आप सॉल्यूशन बन चुका है हमारा, क्या बन चुका है, सॉल्यूशन, जिसके अंदर ये वाटर के मॉलिक्यूल थे और कुछ कुछ अब इथाइलिन ग्लाइकोल के मोटे मोटे मॉलिक्यूल्स आ चुके हैं, क्लियर। इसका जो freezing point होगा वो टी एफ होगा, जो हमें नहीं पता वो तो हमें निकालना ही है। निकालना क्या है हमें, पहला निकालना है freezing point depression, मतलब डेल्टा टी एफ निकालना है, दूसरा फ्रीजिंग पॉइंट ऑफ सॉल्यूशन, मतलब ये हमें निकालना है, क्लियर। सबसे पहले इसको यूज करते हैं। के एफ की वैल्यू वाटर है तो के एफ की वैल्यू वाटर यहाँ पे सॉल्वेंट की तरह यूज हो रखा है, तो के एफ की वैल्यू आपको पता होगी, मैं लिखवा दिया था आपको, one point sorry five point one two, five point one two kelvin K G per mole, क्या होगी, kelvin K G per mole. Delta T F is equal to K F की वैल्यू कितनी है, five point one two. Given mass of solute, given mass of solute is forty five gram, molar mass कितना है इसका, सिक्सटी टू ग्राम्स, ऊपर हंड्रेड थाउजेंड डाला, सॉल्वेंट का कितना है इतना। इसको मैं सॉल्व करता हूं, ये इससे कट गया, क्लियर, ये इससे कट चुका है। इसको मैं यहाँ पे पहले निकाल देता हूं, डेल्टा टी एफ कितना निकलता है, डेल्टा टी एफ इजिली यहाँ पे कैलकुलेट करके निकाल देते हैं, five point one two into forty five into one zero divide by sixty two divide by six, तो ये हो जाएगा आपका डेल्टा टी एफ निकल गया बेटा कितना, six point one nine kelvin. अब आपको पता ही है, पहला तो निकल गया ये वाला हमारा, ये वाला पोर्शन निकल चुका है। अब बी निकालते हैं, ये हो जाएगा आपका T F naught minus T F. इसके अंदर आपको ये चीज तो पता ही है कैल्विन में कितनी है, ये गिवन है, गिवन क्या पता ही होती है, और ये हमें पता है six point one nine is equal to ये हो जाएगा twenty two seventy three minus T F. हमें तो यही तो निकालना है। अब मैं क्या करता हूँ, इसको वहां फेंकता हूँ, इसको यहाँ फेंकता हूँ, तो टी एफ हो जाएगा हमारा two seventy three minus six point one nine, six point one nine, six point one nine, तो two seventy three minus six point one nine, ये आ जा गया मेरा two six six point one eight, किसके अंदर, कैल्विन के अंदर। ये दोनों को दोनों आपको सॉल्व हो चुके हैं। पहला आंसर ये रहा ए, ये है ए, ये है आपका बी।